ये जो airgun है इसके लिए आपको इंडिया में लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये है Hellraiser P92, ये C O two powered B B pistol है, .177 कैलिबर का है। इसके लिए आपको इंडिया में लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो बॉक्स है इसके ऊपर ही आपको अच्छा आइडिया मिल जाता है कि जो airgun है इसके फीचर्स क्या है। चलिए मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ। वैसे ये जो airgun है इसका जो मैगजीन है इसमें आप 18 बीबीज़ डाल सकते हैं। ये है इसका यूज़र मैनुअल और ये है airgun. ये मेटल का बना हुआ है और इसका जो वेट है ये जो रियलिस्टिक गन है उसी की तरह है, वैसा ही फील मिलता है, हैवी है। इसके अलावा बॉक्स में ये एलन की दिया हुआ है। अब ये जो C O two powered air gun है ये काफ़ी पावरफुल है। इसका जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो है 315 एफ पी एस। इसमें आपको स्टील बीबीज़ यूज़ करना है और जैसे कि मैंने कहा इसका जो कंस्ट्रक्शन है ये मेटल का है और यहाँ पर भी स्पेसिफिकली मेंशन किया हुआ है कि ये .177 कैलिबर का है। ये है इसका रियर साइट, ये है फ्रंट साइट, ये है स्लाइडर रिलीज़। ये जो स्लाइडर है इसे आप पीछे मूव कर सकते हैं, ये देखिए। और ये जो रिलीज़ बटन है इसे प्रेस करके देखिए इस प्रकार से जो स्लाइडर है इसे आप रिलीज़ कर सकते हैं। जब आप स्लाइडर को पीछे पुल करेंगे तो ये देखिए जो हैमर है वो इस पोजीशन में आ जाता है। आप ट्रिगर को प्रेस कर सकते हैं और एक बार आपने इसमें सी ओ टू डाल दिया तो ऑटोमेटिकली जो ब्लो बैक एक्शन है उसके ज़रिए ये जो स्लाइडर है ये पीछे मूव होगा और ये जो हैमर है ये फिर से इस पोजीशन में आ जाएगा और फिर से आप फायरिंग कर पाएंगे, जैसे कि रियल गन्स में होता है। और यहाँ पर ये जो बटन दिया हुआ है इसे प्रेस करके ये देखिए जो मैगजीन है ये इजेक्ट हो जाता है। और यहाँ पे देखिए आपको बीबीज़ डालना है। यहाँ पर ये स्प्रिंग मैकेनिज्म दिया हुआ है, इसमें आप तकरीबन 18 राउंड बीबीज़ ऐड कर सकते हैं। और मैगजीन का जो शेप है ये रियल गन की तरह ही है, दूर से वैसा ही लगेगा। मैं आपको फिर से बता दूं कि ये एक toy गन नहीं है, ये एक C O two powered air gun है। इसे आपको संभाल कर यूज़ करना है। यहाँ पे देखिए जो एलन की दिया हुआ है बॉक्स में, उसे यूज़ करके ये जो नट है इसे खोलना है और इसमें हमें सी ओ टू डालना है, तो वो मैं डालता हूँ। सबसे पहले मैं इसे खोल देता हूँ। तो आपको ये सी ओ टू डालना है, ट्वेल्व जी सी ओ टू। ऐसा दिखता है ये सी ओ टू और ये जो पार्ट है ये पंचर होने वाला है जब ये इसके अंदर जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये हॉलो एरिया है मैगजीन में, इसके अंदर ये जो सी ओ टू है इसे आपको डालना है और ये जो नट है इसे यहाँ पर टाइट करना है। और जब आप इस नट को टाइट करेंगे एक पॉइंट आएगा जब आपको थोड़ा सा रेजिस्टेंस फील होगा, आपको इसे टाइट करते जाना है ताकि जो सील है सी ओ टू का वो पंचर हो। और ये देखिए हल्का सा एक हिस साउंड मुझे सुनाई दिया है। उसके बाद में एक छोटा सा एंगल इतना सा टर्न करके आप इसे लॉक कर सकते हैं। अब जो सी ओ टू है वो पंचर हो गया है और जो हिस साउंड है वो भी अभी नहीं आ रहा है। जैसे कि मैंने कहा यहाँ पर आपको बीबीज़ डालना है। ये देखिए इस प्रकार के बीबीज़, स्टील बीबीज़ जो कि राउंड है, ये देखिए इस प्रकार के बॉल बेरिंग की तरह दिखता है। इसे आपको मैगजीन में लोड करना है। तो फिलहाल मैं इसमें बीबीज़ नहीं डाल रहा हूँ। जो मैगजीन है जिसमें मैंने सी ओ टू डाल दिया है इसे मैं अंदर डालता हूँ और ये लीजिए अब ये फायरिंग के लिए तैयार है। सेफ्टी ऑफ है और मैं एक फायरिंग करके आपको बताता हूँ।
ये देखिए, अब क्योंकि इसमें बीबीज़ नहीं है, ये एम्प्टी पोजीशन में आ गया है। ये देखिए, ये है एम्प्टी पोजीशन, जैसे कि रियल गन्स में होता है, और ये ब्लो बैक एक्शन है। मैं आपको फिर से फायरिंग करके बताता हूँ। मान लीजिए अगर मैंने इसमें बीबीज़ भरा होता तो ये इस प्रकार फायरिंग करता, और देखिए किस प्रकार से ये फिर से जो नॉर्मल पोजीशन है स्लाइडर का उसमें आ गया है। फिर से ध्यान से देखिए किस प्रकार से ब्लो बैक एक्शन होता है, और ख़ास करके ये जो हैमर है ये किस प्रकार से इस पोजीशन में फिर से आ जाता है। तो मैं फिर से फायरिंग करता हूँ, दो राउंड फायरिंग करने वाला हूँ और तीसरे राउंड में ये एम्प्टी पोजीशन में आ जाएगा। तो ये लीजिए, और ये एम्प्टी पोजीशन, जब ये पोजीशन में आ जाएगा मतलब कि जो बीबीज़ है अब वो ख़त्म हो चुके हैं। आपको बीबीज़ को फिर से लोड करना है। ये देखिए, यहाँ से मैं फिर से आपको फायरिंग करके बताता हूँ। ये देखिए, अब ये एम्प्टी पोजीशन में आ गया है। तो जो C O two powered airguns होते हैं ये एक तरह से रियलिस्टिक फील देते हैं। आप इसे फिल्मों में यूज़ कर सकते हैं या फिर एम प्रैक्टिस के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये रियल गन तो नहीं है, लेकिन रियल गन की तरह दिखता है, इसलिए आपको इसे संभाल कर यूज़ करना है। और इसका जो रेंज है ये है तकरीबन टेन मीटर्स, लेकिन ये ट्वेंटी थर्टी मीटर्स तक भी जो बीबीज़ है वो जा सकता है। लेकिन टेन मीटर्स के बाद जो बीबीज़ है वो कर्व करता है, क्योंकि जो बीबीज़ है ये स्टील के बने हुए हैं और राउंड है, जैसे कि बॉल होता है। क्रिकेट में आपने देखा होगा कि जो बॉल है वो किस प्रकार से कर्व करता है, तो वैसा होने वाला है। और इसमें जो मैंने सी ओ टू डाला हुआ है ये तकरीबन, क्योंकि ये ब्लो बैक एक्शन के साथ में आता है, जितने भी ब्लो बैक वाले एयरगन्स होते हैं उसमें थोड़ा सा ज़्यादा सी ओ टू यूज़ होता है। तो तकरीबन फोर्टी टू फिफ्टी राउंड्स आपको मिल जाएगा। जो नॉन ब्लो बैक गन्स होते हैं उनमें आपको तकरीबन एटी टू हंड्रेड राउंड्स भी मिल सकता है एक सी ओ टू कैप्सूल्स के साथ में। ये air gun आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए।